शुक्लाम् परधरम् विष्णुम् शशीवर्णन् चतुर्भुजम् प्रसन्वद्नन् ध्यायेत् सर्व विग्नो पशांतये। ओम् श्री कृष्ण परब्रह्मने नमह ध्यान श्लोकाह पारथाय प्रतिबोधिताम् भगवता नारायने नस्वयम् व्यासेन ग्रथिताम् पुराण मुनिना मध्ये महाभारतम् अद्वेताम्रत वर्षिनीम् भगवतीम् अष्टादशाध्यायनीम् अम्बत्वा मनुसंदधामी भगवत गीते भवद्वेशिनीम् ओम श्री क्रिष्ना परब्रमनी नमहा। Om Krishnaya Namaha Om Krishnaya Namaha Om Krishnaya Namaha Om Krishnaya Namaha सभी को सुप्रभात और जैमा सरस्वती Actually मैं मैं आज इन्वाइटिट थी कहीं पर इंटर्व्यू के लिए किसी चैनल पर तो मैं एक घंटे का इंटर्व्यू वहाँ पर दे कर आई हूँ और इसलिए मैं देर से स्टार्ट किया मैं पर सोच मैं पढ़ गई कि आज मैं करूं के नहीं तो मैंने सुचा इसी किताब को जो नाइंटीन वाइवस अफ मोहमद हैं इसको थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं आज फिर पार्ट थी में खतम कर लेंगे शायद इंद्रा जी आपको जैश्री राम जैश्री कृष्णा तो जो विडोस ओफ वार हैं हम हिंद के बारे में बात कर रहे थे हमने पार्ट वन में देखा था कि हिंद जो है वो मोहमद की वाइफ जो है वो उसने अबुबकर उसके पास गया पोलने के लिए लेकिन उसने अबुबकर 52 येर्स का था उसने मना कर दिया फिर उमर गया उ और राजसी लोग थे वो लोग लेकिन जब अबुबकर 52 का था और उसने उसको मना कर दिया इसके बाद उमर गया तो उमर ने भी को भी उसने मना कर दिया इसके बाद जो है वो इसके बाद तीसरा जो है ये मुहम्मद किया और इसने मुहम्मद को बहुत तरह के इशारों में मुहमद तो अबुबाकर से बी बड़ा था वो पच्पन का था उस समय लेकिन उसने मुहमद को बहुत तरह से बोला और फिर उसने इसको करना चाहा और लेकिन मुहमद जो है वो उसके पीछे ही पढ़ गया और फिर इसने उससे शादी कर ली और कई दिन तक वो उसके साथ जो है नहीं रही, वो बच्चती रही उससे, यहां तक हमने देखा था, मुझे एक सेकंड का समय दीजे, मैं एक सेकंड में आती हूँ जाताओ wizard अध elख झाना अंड है पो कि यहां भाउव प्राई खाना यूल में रहाँ ध अप्राउशन सेवाश धर रहाा भाण वझे एक भीक वर begin toưởng ऊते हूँ सुरी है मुझे काम पढ़िया था तो हाँ तो कंटिन्यू करते हैं तो ये जो हिंद थी ये बड़ी खुबसूरत थी और ये अरिस्ट्रोक्रेटिक फैमिली को बिलॉंग करती थी अबू बकर बावन साल के को इसने मना कर दिया फिर जो उमर है वो उससे शादी करना चाहता थ हिंद के हजबन के मर जाने के बाद लेकिन ने उसने भी उसको भी मना कर दिया फिर मुहमद जो है उसको भी इसने इशारों से मना किया लेकिन मुहमद माना ही नहीं अब उससे शादी हो गई जब तब वो कई दिन तक बच्चती रही लेकिन फिर बाद में जो है उसका कोई साथ में था उसने उसको डांट लगाई उसके बाई उसके कजन ने यहां तक हमने देखा था अब हम जो है आज शुरू करेंगे हिंद और मुहम्मद 226 से लेकर 6.32 तक तो यह किताब जो हैंगलिश में है और ये तार borrowing कार्थर जी ने मुझे दी है और किताब को दिखा दिखा के मैं नहीं पढ़ूँगी अब जो है क्यूंकि उन्होंने अभी यह किताब मार्केट में नहीं लाई है और उन्होंने मुझे अपनी कॉपी दी है तो मैं जो है इसको वैसे ही सुना दूँगी अगर कोई ancestry का chart होगा वो आपको जरूर दिखा दूँगी तो जब हिन्ने से मुहमद ने शादी कर ली तो उसे पूछा गया कि आपके दिल में आईशा की क्या जगे है तो वो चुप रहा क्योंकि आईशा की जगे तो चैलेंज हो गई और आईशा ऐसा विश्वास करती थी कि हिन्द जो है वो उसकी थर्ड फेवरेट वाइफ है मुहमद का जो है ये जो हिन्द थी इसने बहुत तरह से कहा था कि मैं तो मोनोगैमस हूँ मोनोगैमस हूँ और हाला कि वो उससे कोई प्यार व्यार नहीं करती थी लेकिन वो अब क्यूंकि वो अपने हस्बेंड के प्रती बहुत लोयल्ती और जन्नत में भी उसको अपना हस्बेंड नहीं मिलेगा क्योंकि उसने मुहमद से شादी कर लिया और देखो मुहम्मद की चलाकी की अपनी बीवियों को तो बोल दिया कि भाई वो दुबारा शादी नहीं करेंगी ताकि वो जो है अपने हस्बंड को जो मुहम्मद है उसको भी पैरडाइस में पाएं लेकिन इससे ये फॉरण तयार हो गया शादी करने को जबकि ये जो है म इंपरर था अबिसीनिया का जिसने की इन लोगों को बड़े प्रोटेक्शन दिया था वो 630 के लेट में वो मर गया अब जो नया एंपरर है और उसने जो है मुहम्मद ने कुछ जोलरी और मस्क भिजवाया था उस एंपरर को नए एंपरर को वो उसने वापस कर दी अब ये वापस करने से ये पता चला कि अब ये जो नया एंपररर आया है ये कोई मुसल्मानों की मदद नहीं करेगा और बल्कि ये जो अपने आपको बड़े हेल्पलेस रेफ्यूजी दिखा रहे थे अबिसीनिया में बल्कि वो उसको डेंजरस पॉलिटिकल फोर्स समझ अब ने एक-एक ओवोकिया क्या चीज़ है वो मस्क का यानि कोई खुश्बू होती होगी या पता नहीं क्या है ओवोकिया मस्क का वो अपनी हर बीवी को दिया और और हिंद को नकेवल वो मस्क दिया बल्कि जेवरात भी दे दिये कि हिंद जो थी वो लॉफल पोजेसर थी परफ्यूम है मस्क मतलब परफ्यूम है तो जो कि वो अबिसीनिया में रहती थी पुराने एंपिरर के प्रोटेक्शन के अंडर में आपको याद होगा कि अबिसीनिया में ये लोग रहते थे हिंद और उसका हस्बेंड इसलिए हि परफ्यूम गया बलकि जेवरात भी गए जबकि सौदा जो की वो भी अबिसीनिया में थी हिंद के साथ लेकिन उसको उतना ही मिला जितना आईशा हफसा को और औरों को मिला क्योंकि कुछ एक कुछ रीजन था जिस वज़े से हिंद को एक स्पेशल रिटर्न गिफ्ट जादा मिला जब कोई स्पेशल गिफ्ट नहीं आता था मॉस्क मतलब मस्जिद के अंदर तो हिंद को उसी स्टाइल में रहना पड़ता था जैसे कि मुहम्मद की और बीवियां हला कि हिंद बहुत अमीर घर की थी अब मुहम्मद ने वहां से एक वार्निंग इशू की अपने मस्जिद से कि जो भी विमिन है वो इस धरती पर गोल्ड पहनेंगी उनको आखिरात में बहुत जादा पनिश्मेंट मिलेगी और उनको जो है जो उनको नेकलेस और इयरिंग्स दोनों आग के पहनने जहन्नम में तो जो हिंद है वो उससे इसके बारे में पूछती थी तो उसने कहा कि भई तो फिर आपने तो मुझे ये जोलरी दिये तो वो कहता था नहीं उसको अगर तुम ठीक टैक्स उस पर दे दो तो तुमको कोई पनिश्मेंट नहीं है और हिंद जो है वो अपना गो मुहमद ने उसको कहा कि तुम खाली चांदी और केसर ही रखो अब आईशा जो है उसको इस तरह की कभी कोई प्रॉबलम के बारे में चिंता करनी नहीं पड़ी क्योंकि उसके पास गोल्ड था ही नहीं हिंद ने बहुत अज्जस्मेंट किया जब वो अपनी टेंट में बै तो उस आदमी ने कहा कि तुम तो हमेशा मुझे गुड विशिस देते हो और मतलब वो तो देते नहीं हो कोई पैसा ऐसा होगा या पता नहीं क्या और कोई आक्षन नहीं तो मुहमद ने अपने दो नौकरों को कहा कि इस बैदुईन ने मेरे बेस्ट विशिस को जो है तो उन नोकरों ने मान लिया फिर मुहम्मद ने एक पानी का कटोरा मंगाया और उसमें अपने हाथ धोये और अपना मूँ भी धोया और फिर एक मूँ में कुल्ला भरा और उसको उसी में बोल में कुल्ला कर दिया फिर उसने उन नोकरों से कहा कि तुम अब इसको पी जाओ और अपने मूँ के उपर जो है डालो और अपनी चाती पर भी और तुम अपने बड़े खुश हो जाओ इन बेस्ट विशिस से देखा अपने इतना गंदा था यादी इसने उसको कटोरा मंगा के उसी में कुल्ला करके थूक दिया और फिर उन नोकरों को देखे कहता है कि तुम अब इनको पी जाओ अपने चातियों पर उड़े लो और मेरे बेस्ट विशिस जो इस बड़ू ने नहीं एकसेप्ट करें ये तुम लोग कर लो फिर वो जो है हिंद जो थी वो बड़ी फिर अब ये हिंद तो अंदर बैठी हुई थी टेंट के इसने जो है चिला के बोला कि तुम अपनी कुछ मा के लिए भी सेव कर लो तो वो वो लोग उस पानी को लेकर चले गए अपनी मा के लिए तो उसने व वो बड़ी मोडेस्ट थी अपने उसके लिए फिजिकल और साइकलोजिकल प्राइविसी के लिए चार महीने बीट गए जब मुहम्मद के साथ शादी के तो मुहम्मद गया रेड करने दुमातल जंदल में जब वो चला गया तो फिर वो उसने इंटे मंगवाई और अपने घर का रेनोवेशन कर लिया जब मुहम्मद मदीना आया और उसने नई दिवार को देखा तो वो सीधे-सीधे हिंद के घर में गया और जनरली तो वो आईशा के घर जाता था पहले पर वो हिंद के घर गया औ तो उसने का अल्ला के नभी मैं जो हूं लोगों का व्यू नहीं देखना चाहती पब्लिक का तो मैंने ये दिवार लगा दिये तो ये कोई ऐसा ये कोई एक्सक्यूज नहीं था उम्मसलमा उसने उसको एडवाइस किया कि भई देखो सबसे बेकार चीज एक मुसलमान जो खर कि बताया कि बताओ मेरे को ये कोई मदर आफ दा फेथफूल हमें जो है वो प्रॉफिट के सीक्रेट्स बताओ तो वो कहती थी कि कुछ नहीं है बताने के लिए वो तो वैसा ही है प्राइवेट में भी जैसा कि वो पब्लिक में है लेकिन उसको इस बात से भी बड़ा अफ अंसर दिया है करेक्ट अंसर दिया है मुहम्मद का कजन जो था उम मसुलेम उसने उससे एक सीधा सीधा कोशन पूछा कि अल्ला जो है वो तो एमबैरेस नहीं होता सच से तो तो क्या एक वोमन को एक रिचूल बात लेना जरूरी है अगर उसको कोई एरोटिक ड्रीम आ जा उसने का कि क्या कोई वोमन को भी एरोटिक डिस्चार्ज हो सकता है तो मुहम्मद ने कहा कि तुमारा हाथ तो डस्टी हो जाए हाँ विमन भी तो आदमियों की तरह है अगर कुछी वोमन को और्गैजम नहीं होता तो फिर वो बच्चा जो है मा की तरह क्यों दिखेगा तो वो मुहम्मद सोचता था कि जिस भी पेरेंट को पहले औरग्याजम होता है तो बच्चा उसी की शकल का होता है अब तो कन्वर्सेशन और भी वर्स हो गया और हिंद ने कहा कि आपने तो सारी महिलाओं को इंबेरेस कर दिया है तो हिंद जो है वो इस चीज में बहुत इंटरेस्ट लेती थी कपड़े पहनने में जब हिजाब का आयत उत्री तो उसने एक साल बाद उसने जब जब उसने शादी की थी महमद से उसके एक साल बाद हिजाब वाली आयत आई तो उसने कहा कि उसने देखा कि जो इतनी भी कॉमरेड़ विमिन थी वो आती थी तो वो अपने बड़े लिबादे में आती थी जैसे कि कववे बैठे हैं उनके सिरों पे तो मुहमद ने हिंद को कहा कि वो अपनी अपना जो हिजाब है या बुर्का है निकाब है और उसको अरेंज कर ले एक फोल्ड के साथ ना कि दो के साथ और उसने कहा कि वो उसके अंदर जो गाउन पेहनती है अंडर वौ कोई बात नहीं दिख सकता है और वो एक हैंड स्पैन होना चाहिए तो उसने कहा जो गाउन के जो एसके नीचे पहनते है ना गाउन वो मतलब हाथ बना हूँआ तो इसने हिंद ने जो है वो कहा कि भई कि अगर वो इतना लंबा ना हो कि उसके पैर तक हो तो उसने कहा कि वो फोराम की लेंथ तक हो पर उससे ज़ादा नहीं पिर हिंद के चार बच्चों के अलावा बहुत सारे डमेस्टिक सर्वेंट्स भी लाई थी उसके पास एक अनेमड़ स्लेव गर्ल थी जिसका नामीं नहीं था एक मेल सलेव था जिसका नाम आफला था और वो बहुत वह था गंदिगी के मामले में बहुत फास्टीडियस था एक और था जिसका नाम शिप था, जो कि आधा पर्शियन था, और एक हीजड़ा था, जिसका नाम हिट था, और एक स्वतंत्र आदमी था, जिसका नाम नईम था, और एक स्वतंत्र औरत सी जिसका नाम महाजिर था, ये सारे इसके नौकर हैं. मुहम्मद ने सोचा कि जो है ये जो हिंद के नौकर चाकर आए हैं इनको इनसे अपना भी काम लिया जाए उन्हों ने भी कहा कि ये तो उनका ओनर है कि वो जो है प्रॉफिट को सर्क करें और उन्हों ने बड़े खुशी-खुशी किया महाजर ने कहा कि मैंने तो जो महाजर जो थी वो महिला थी जो फ्री महिला थी उसने कहा कि मैंने मैंने जो है मुहम्मद की सेवा दस साल तक करी और उसने कभी मेरे से नहीं पूछा कि मैंने क्या किया और क्या नहीं किया शिप जो था वो एक बहुत बड़ा और बहुत तगड़ा आदमी था और मुहमद ने उस के साथ बहुत सारी अजीब अजीब डिमांड पेश की एक बार वो एक जरनी पर गए तो कुछ पैदल चलने वालों ने कहा कि उनका बैग जो है बहुत हैवी है कि वो जो है रेगिस्त शिप कौन था एक मिनट शिप जो था वो सलेव था आधा परशियन था वो उससे कहा कि वो अपना कपड़ा जो जो उपर कोट सा पहने वो स्प्रेड कर दे फिर सबके बिलॉंगिंग जो थे वो उसके अंदर सबकी पोटलियां डाल दी और इसके बाद मुहमद ने कहा कि श इसको उठा के चलो और इसी से इसका नाम शिप पढ़ गया मतलब इस गुलाम का नाम शिप पढ़ा यानि कि तप्ती वी धूप में सबके बंडल उठा उठा के इसके इस आदमी को दे दिये शिप और इसका नाम भी शिप रख दिया ये देखो ना केवल ये लोग गुलाम रखते थे बलकि गुलामों के नाम भी रखते थे उससे सारा बोजह उठवा रहे हैं और उसका नाम बंदे का रध्यशिप कितनी मतलब कुरूरता है ये कि सारे आदमियों का बोजह ये उठाएगा एक बंदा और उसका कि अगर मैं एक दो तीन चार पांच छे या साथ गधे भी उठा लूँ तब भी वो मेरे लिए इतने हैवी नहीं होंगे लेकिन जब हिंद ने जो है वो शिप को फ्री कर दिया कि इस कंडिशन पर कि वो मुहम्मद को जब तक वो जीवित रहेगा सर्व करेगा तो फिर शिप ने का हाँ हाँ कि वो जरूर करेगा फिर मुहम्मद ने जो है एक पार हिंद की स्लेव लड़की को बुलाया और वो धीरे धीरे आ रही थी ये देख के मुहम्मद जो है वो चिड़ गया उसने मतलब उसको गुस्सा आ गया और हिंद ने जो है जो पर्दा लगा था उसके पीछे से देखा कि वो लड़की जो है उस लड़की का पक्ष ले के किया भraay विचारी ने आपकी बात सुनी नी क्योंकि मुnet जो है वो एकदम से गुसा हो गया क्योंकि वो उस लड़की ने आने में देर करी क्योंकि वो एक जानवर के साथ खेल रही थी तो मुङम्मत ने धमकी दी और फिर उसने कहा कि वो जो टूथ ब्रश जो था उसका मिस्वाक उससे उस लड़की को डराया कि मैं तुझे इससे पीटूंगा और ये ऐसे ही उसने कह दिया क्योंकि वैसे तो कोई भी चीज रोकती नहीं थी मुहम्मद उसको सच मुछ में बहुत पीट सकता था और लड़की का भी पता नहीं कि वो घबराई की नहीं घमराई की लेकिन इसकी सुनने वाली हिंद थी और उसने सोचा कि ये तो मुहम्मद का बड़ा सेंस ओफ यूमर है लेकिन ये कोई मजाक नहीं था एक दिन जब मुहम्मद हिंद के घर में गया तो उसने देखा कि वहाँ पर एक छोटी लड़की वो रो रही है तो उसने देखा कि उसके मूँ पर काले काले निशान है तो उसने हिंद को पूछा तो उसने कहा कि ये तो इवल आई की वज़े से हुए है तो उन्होंने ये फैसला किया कि वो इस लड़की को क्योर कर देंगे कि कुछ जैसे कोई इंकेंटेशन है कुछ पढ़के कुछ अपनी ये लोग पढ़ते हैं न क्या बोलेंगे मैं उसको अपने मंतरवर्ड नहीं बोलना चाहती है अपनी ये जो भी कलमा फलमा पढ़ते हैं उससे और अब जो है हालां कि हिंद जो है सोचती थी मुहमद तो बड़ा मजा किया है ये है वो है जो भी लेकिन उसके मोनोगेमस जो इंस्टिंक्ट से वो तो खराब हो गए और मुहमद उसको कभी भी फोकस्ट अटेंशन नहीं देता था जो की एक आदमी उसको देता है जिसकी एक ही बीवी होती है क्योंकि हिंद हमेशा से एक बीवी होना चाहती थी जब फेरवेल पिल्ग्रिमेज हुआ मार्च 632 में तो हिंद बिमार पढ़ गई और वो बहुत ज़्यादा बिमार हो गई कि वो काबा का चक्कर नहीं लगा सकती थी और यात्रियों के साथ तो मुहमद ने ये भी नहीं देखा कि वो बिमार है उसके पास तो बहुत सारे थाउजन्ड में पिल्ग्रिम्स थे और दस और भीवियां थी जो कि उसका अटेंशन चाहती थी और कोई किसी ने हिंद बिचारी पर ध्यान ने दिया उसकी अपनी टीनेज डॉर्टर जैनब के अलावा मुहमद ने फिर finally realize कि हिंद तो बिमार है जब वो आकरी रात मक्का की बितारा था तो जब उसका बारी आई हिंद की तब उसने ये realize किा हिंद तो बिमार है तो जैसे कि उसको उसकी sexual need की जरूवत पड़ी तब जा कि उसको ख्याला आए कि हिंद तो भिमार है और चूंकि वो इतनी बिमार थी तो वो काबा के चक्कर भी नहीं लगा सकती थी इसलिए वो रिचुली भी आनावेलेबल थी मतलब अगर वो ठीक भी होती तब भी उसके साथ नहीं किया जा सकता था क्योंकि वो उसने काबा का चक्कर ही नहीं लगा था और अगर वो वेट करते मक्का में कि जब तक वो ठीक न हो जाए तो फिर वो ये नहीं देख सकते थे कि कितना वो डिले हो जाते तो ये लोग हिंद को तो लेकर गई थे वहाँ पर तो उन्होंने सोचा कि पिल्ग्रिमेज को जल्दी खतम करें तो मुहमद ने उसको मीना के पास भेजिया रात को और फिर वो सोचने लगा कि ये रात में अब किस बीवी के साथ बिताओं और हिंद ने सुबह सुबह ये लोग शैतान को पत्थर मारते हैं तो ये उसने ये रिचुल करा और उसको जो है ये करने दिया एक उट के ओपर बैठके कि काबा के सरकल तुम उट के ओपर बैठके कर लो इसके बाद फैमिली जो है उसने पूरी मक्का जो है जल्दी से छोड़ दिया अब अगला टॉपिक करते हैं हिंद और उसकी जो दूसरी बीवियां थी मुहमद की 626 से लेकर 632 तक जब हिंद ने जो है घर जोइन किया तो आईशा जो थी 12 साल की थी और वो बहुत जेलस हो गई हाला कि वो मूँ से सई सई बातें बोलती थी लेकिन अंदर से वो बहुत ज़्यादा miserable फील करती थी जब भी लोग हिंद की सुन्दरता की तारीफ करते थे उसको पहले ही पता था कि हिंद कैसी दिखती है immigrant community इतनी चोटी थी कि हर कोई हर किसी को जानता था और हिंद तो आईशा के घर के अंदर भी थी तो आईशा इतनी disturbed हो गई हिंद के face से इतनी ज़्यादा नहीं जितनी की आदमी जो हिंद के बारे में बात कर रहे थे उनको कोई भी tact नहीं था कि भाई आईशा जो है वो अपना एक romantic rival के बारे में बात करें तो ऐसे ना करते वो अपना खुले तोर पर उसकी beauty की तरीफ कर रहे थे तो इससे आईशा बहुत हर्ट हुई आईशा ने जब पहली बार हिंद को देखा शादी के बाद तो उसने उसको से बहुत politely बात करी फिर वो दोड के गई हफसा के पास और खुब रोई कि हिंद जो है वो तो बहुत ज़्यादा सुन्दर है जितना उसने expect किया था उससे ज़्यादा हफसा ने बोला नहीं नहीं तुम तो खाली जलस हो वो इतनी ब्यूटिफुल भी नहीं है हफसा ने सारी बातें सही बोली जब तक कि उसने नहीं को वाइफ को नहीं देखा वो अपनी ज़्यादा moderate impression रखती थी वो उसने आईशा को बोला मैंने हिंद को देख लिया है इतनी stunning भी नहीं है जैसा कि लोग कहते है हाँ वो सुन्दर है पर इतनी भी stunning नहीं है तो आईशा जो है थोड़ी ठंडी हो गई फिर अगली बार उसने हिंद को देखा तो उसने सोचा कि भई हफसाने सही क्या है लेकिन मैं जलस होगी थी सौधा ने क्या कहा ये record नहीं किया गया है पहले मुहमद ने आईशा को कुछ reason दिया जलसी का एक शाम को वो देर से आया आईशा के कमरे में और उसने ये कहा कि वो हिंद के साथ था तो आईशा ने कहा कि तुम त बेटे का नाम सलमा था तो उसने कहा कि तुम्हारे को क्या इनफ नहीं मिला उम सलमा के साथ तो नभी ने कहा अगर तुम तुम्हें किसी दो पहाडियों दो स्लोप में से कोई चुनना हो जिसमें से एक जो है जिसका लोगों ने खा लिया है चर लिया है और दूसरा बिना क्या किया पता है मैं क्या कह रही हूं बहुत ही गंदी बात तो मतलब की कि यह मोहमद है तो नहें क्या है क्या है उन्हें ृत्त नहीं और एक में जो है वो चरा जा चुका है और दूसरा बिना चरा हुआ है तो इसने ये कहने की कोशिश की कि आईशा तू तो चरी हुई है इतनी गंदी बात है नीचता की पराकाश्टा एक बच्चे को तुम जलस करवाओ बुढ़ा होकर बच्ची को जलस करवा रहा है उपर से उसको कह रहा है कि तू उसको ये भी कह रहा है कि तू तो चरी हुई स्लोप की तरह है कि अगर दो पहाड़ीों में चुनना हो और एक जो है चर चुकी गई हो और दूसरी ना चरी हो बोलो कितनी गंदी बात पही है उसने ची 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 तो आईशा बोली कि मैं तुम्हारी और बीवियों की तरह नहीं हूँ उन सबके तो और भी हस्बेंड हैं तो नभी बस स्माइल किया और उसने कुछ नहीं कहा आईशा और हफसा इनकी रैंक जो है हिंद के साथ थी और सौधा जो है इनके साथ साथ रहती थी जब हिंद ने एक अपने चारों तरफ एक सफेद शीट जो है अपने अपनी वेस्ट प जमीन पर घिसटते आते हैं तो वो हसी हफसा के साथ और उसने हिंद को उसने कहा कि हिंद ऐसी लगती है जैसे कि वो कुत्ते की जीव जो है वो लपकती भी आ रही है उसके पीछे हिंद ने कोई कंप्लेंड नी करी जब उसने देखा कि हफसा और आईशा दोनों ही उसके साथ नहीं वो करती हैं लाइक करती हैं उसको और उसने जो है बॉन्डिंग शुरू कर दी मोहमद की बेटी फातिमा से अब शिया कहते हैं कि जब अली की मा मर गई तो मोहमद ने हिं का गारजन अपॉइंट कर दिया ताकि वो उसके लीगल अफेर्स को और उसको एटिकेट सिखाए उम सल्मा कहती है यानि हिंद कहती है कि जब नभी ने मेरे से शादी करी तो उन्होंने मेरे को जिम्मेवारी दे दी अपनी बेटी की केयर करने की तो मैं उसको पालने पोस् चीजों में ज्यादा नॉलिज मुझसे भी ज्यादा वो करती है दिखाती है अब यह डाउटफुल है फातिमा जो है वो एक अडल्ट थी एक मेरेड वोमन थी और वो मदर थी दो बच्चों की उसको किसी टीचर की या फॉर्मल गारजियंशिप की जरुवत नहीं थी जो क हालां कि हिंद और फातिमा जो है वो अच्छे दोस्त बन गए जब उमर का जो अपनी बेटी हफसा का बेहेवियर करा उसने तो वो हिंद के पास गया कि वो जो है हफसा को मना करे चुप चाप वरन करे तो हिंद ने कहा कि उमर इबनिक अलखताम मैं तो तुम से बहुत ही चकित हूँ तुम हमेशा हर चीज में अपनी नाक गुसाते हो अब तुम जो है नभी और उनकी बीवियों के बीच में भी नाक गुसा रहे हो तो उमर कि हफसा जो है वो मुश्किल में आ जाएगी पर हिंद जो उसको कहने लगी कि वो उसका कोई बिजनस नहीं है और वो अपना गुसा थाम ले फिर अब उमर जो है इसकी बात सुनके वो बेचैन ही रहा और वो से आर्ग्यू करता ही रहा और फिर उसका घर चोड़के चला ग कहने से तो कुछ मानेगी नहीं दो साल लगे जिसके बाद आईशा और हफसा ने जो है हिंद से बाचीच शुरू करी वो तब हुआ जब उन्होंने जो है चाहा कि हम और प्रोविजन्स प्रोवाइड करें जबकि मुहम्मद कहता था उसके पास कुछ भी नहीं है अबू ब पास गए और उनको वर्न किया कि वो अपने और पैसे न मांगे सौधा और दूसरी थे उन्होंने तो चुप चाप ले लिया लेकिन हिंद जो है वो खड़ी हुई इनके लिए तो वो कहती है कि ये तुम्हारा बिजन्स कैसे है हम तो तुम्हारे और तुम्हारी बीवियों के बीच में नहीं आते ही ये तो नभी और उसकी बीवियों का मामला है मतलब उसने उमर को अपोस किया कि तुम कौन होते हो ये कहने वाले कि हम ना पैसे मांगे अपने हजबेंट से ये तो तुम लोगों के लिए बड़ा अच्छा है कि तुम आईशा और हफसा को कह दो कि कि वही वो क्या चाहती है पर दूसरे से तुम क्यों पूछ रहे हो कि हम अपने हजबेंट से ना बोलें तो तुम अपना बिजनेस खुद माइंड करो उसने अबुबकर और उमर को बोल दिया अबुबकर और उमर इतने ठीक से साइलेंस हो गए कि आईशा और हफसा जो हैं वो सोचने धन्यवाद करने लगी हिंद का उन्होंने कहा कि अल्ला तुमको रिवाड दे हम तो उसको कभी आंसर ही नहीं कर पाते हैं अब हिंद और जिहाद 627 से 631 तक जब मुहमद रेड मारने गया तो उसकी बीवियों ने जो है लॉट निकालते थे कि कौन उसके साथ य जो है यह चीज मौका मिला हिंद को वो करती थी शेयर अपनी ड्यूटी आईशा के साथ बैटल अव डिच में लेकिन मुहमद को गरम करें वो टेंट में इससे पहले इसके मतलब करने के अलावा या नहीं बावजूद हिंद ने जो है वो रक्षा करी डिच की और उसने कहा कि मैंने उसको नहीं छोड़ा और हम तो बहुत ही एक्स्ट्रीम कोल्ड में थे और डिच के बाद मुहमद ने कुरेजा ट्राइप पर अटेक किया तो उसमें जो कॉमरेट सा अबू बुलुबाबा उसने जो है गलती से ये कुरेजा को बता दिया कि भाई वो तो डूम होने वाले हैं चाहें वो कुछ भी कर लें तो वो लोग जो हैं वो अशेम्ड हो गए कि वो मुहमद के वार काउंसल से और उसने अपने आपको बांध लिया एक खंबे से मस्जिद के और उसने कहा कि जब तक अल्ला उसको फॉर्गिव नहीं करेगा वो वहां से नहीं हिलेगा अल्ला ने कई दिन लगाए उसका माइन मेक अप करने में फिर उसने डिसाइड किया जब मुहमद जो है हिंद के घर में था तो नभी जो है वो अचानक से हसा और उसने पूछा हिंद ने की क्यों तो उसने कहा कि अबूल बाबा को माफ कर दिया है तो वो बोलने लगी कि मैं जाओं और उसको ये खुशकबरी दे दूँ तो वो अपने पहले दर्वाजे के फ्रेंट डोर पर गई जो की अबूल बाबा के जो खंबा है उससे बिल्कुल अपोजित था और उसने जोर से चिला के कहा कि भई खुशी मना अबूल बाबा अल् तो मुहमद अपने जो फजर की नमास पढ़ने गया तो उसने उसको कट कर दिया फ्री और हिंद जो है जो आईशा की कंपैनियन थी उस रेड में और वो खतम गुआ नेकलेस अफेयर में और वो ही अकेली बीवी थी जिसे मुहमद हुदैबिया में ले गया था चहसो अठा इसमें उसका क्लेम था उसका गोल था कि वो काबा में पिल्ग्रिम करेगा मक्का में और वो एक आर्मी लेके गया था क्योंकि कुरेश जो है वो किसी शहर में उसको गुसने नहीं देंगे लेकिन एक्चुली में वो कुरेश को प्रवोक करने गया था लड़ाई के लिए ल अब मुहम्मद के पास कोई भी बहाना नहीं था फाइट करने का और ये भी नहीं था कि वो मिलिटरी स्ट्रेंथ को भगा देता किसी बहाने से इसलिए उसको जो एक ट्रीटी साइन करनी पड़ी हुदैबिया की ट्रीटी देखा मतलब ये मुहम्मद जो है ये बहाने पुझ गया तो इसके पास कोई भाना ही नहीं बचा और वो लोग आर्मी को अंडर नहीं आने दे रहे था इसको आर्मी ले जाने की क्या जरू होता है काबा में अबर तु मंदिर जा रहा है तो तुझे आर्मी ले जाने की क्या जरू होता है यानि कि वो कुरेजा पर अट हो गए गुसा हो गए तो मुहम्मद ने कहा कि तुम अपने sacrifices को burn करो और shave कर लो क्योंकि ये एक ritual था जो कि पूरा pilgrimage खतम होने के बाद किया जाता है तो उन्होंने कहा कि ये pilgrim end होना चाहिए काबा से बहुत दूर के पहुँचने पर ही तो आदमियों को इतना humiliation हुआ तो उन्होंने मुहम्मद की बात को नहीं माना चाहें उस मुहम्मद ने कई बार उन से कहा फिर वो मुहम्मद अपने tent में आया बहुत ज़्यादा गुसे में कि इन आदमियों ने उसका कहना नहीं मांगा तो हिंद ने उसे पूछा क्या बात है तो आप मेरे को answer करो तो फिर उसने finally बता दिया कि आज एक भी आदमी ने मेरे instruction को नहीं माना और ना sacrifice किया ना shave किया जबकि उन्होंने मुझे ठीक से सुना था तो हिंद ने उसको काम करा और उसको कहा कि आप किसी को भी force मत करो कि वो आपको obey करें बस एक example सेट करो उनसे दुबारा बात मत करो जब तक कि वो sacrifice और shave ना कर लें तो मुहमद ने ऐसे ही किया तो जब उसके सैनिकों ने देखा तो वो अपने disobedience से इतने ashamed हुए कि उन्होंने हलाल करा फिर और एक दूसरे को shave करने लगे इतना इतना शेफ करने लगे कि उनको मतलब कि वो killing का भी डर होने लगा मतलब कि किसी को मार ना दे इतना shave करने लगे यानि कि ये भी इन के हां एक ritual है कि ये लोग जो है वो sacrifice करते ऐनिमल को और shave भी करते हैं इसके बाद मुसलमानों ने एड्मायर किया कि भई देखो हिंद ने कितनी प्रैक्टिकल विज्डम लगाई और हिंद यानि उम्म सलमा को बहुत एस्टिटूट और वाइस समझते थे जैसा कि हुदेबिया की घटना हुई ये बात तो सचा है लेकिन मुहमद कभी भी उसकी बहुत एडवाइस नहीं लेता था हिंद की हाला कि हिंद बड़ी फेमस थी कि बड़ी अच्छी एडवाइस देती है और नहीं कभी मुहम्मद ने अपने मुह से कहा कि हिंद बड़ी अच्छी एडवाइस देती है या उसकी विज्डम बड़ी अच्छी है हिंद ही अकेली बीवी थी जो खैबर भी गई और वही तीन में से एक थी जिसने मुहमद को मक्का का कॉंक्वेस्ट और टाईफ की लड़ाई में गई जब आर्मी सरेंडर करने वाली थी घेरने वाली थी ताइफ में तो आपको याद होगा कि हिंद के पास एक वो होता था एक यू नौच मतलब एक हीजड़ा था जिसका नाम हिट था तो उसके हीजड़े हिट ने अपने भाई से कहा और हिट जो थी मतलब वो हीजड़ी थी या था उसने अपने भाई से कहा कि अगर अल्ला जो है तुम्हें विजय देता है ताइफ में कल तो मैं तुम्हें रिकमेंट करता हूँ कि तुम घैलेन की बेटी को लियाओ क्योंकि वो इतनी मोटी है कि उसके पास चार जो हैं उसके फोल्ड पड़ते हैं मास के उसके पेट पर और आठ जो हैं उसके बटक्स पर पड़ते हैं ये सुनते ही मोहमद के कान खड़े हो गए क्योंकि उसने तो इस हिट जो थी यह एक्चुली में वो थी मुकननात आप जानते हो कौन होती हैं तरह तरह के हीजडे होते हैं एक ऐसा लड़का जो कि बहुत लड़कियों की तरह बोलता है और उन्हीं की तरह चलता है और लड़की को तुम ले आना गेहलैन की वो बड़ी मोठी सी है और इसकी इतनी बार बल पड़ते हैं उसके पेट पे तो मुहमत के कान खड़े हो गए क्योंकि उसने सोचा कि ये इसका बड़ा ध्यान है वोमन के उपर अभी तक तो वो हिट को बोलता था कि हाँ भई तुम जो ह ओरतों को देख रही है तो ये मतलब ये तो आदमियों जैसा है तो हिंद ने मुहमत के ओपर बहुत इंफ्लूएंस किया था और बहुत बार जो लोग उसको मुहमत को उफेंड करते थे तो उसमें वो इंट्रफियर करती थी उसने कभी कुछ नहीं कहा अबूला बाबा के बहाफ पर लेकिन उसने ऐसा ही एक सीन जो है इंजीनियर किया जो की तीन साल बाद प्ले आउट हुआ मुहमत ने तीन जो उसके वारियर से सैनिक थे उसको एकस कम्यूनिकेट कर दिया था मतलब बात नहीं कर रहा था जिन्होंने की जिहाद की लड़ाई करने से मना कर दिया था तबुक की लड़ाई में जब हिंद की बारी आई मुहम्मद के साथ सोने की तो उसने उस आदमी के बारे में मुहम्मद से रिक्वेस्ट की लेकिन मुहम्मद ने कुछ नहीं कहा उस शाम को पर सुबह तड़के जब फजर की नवास होती है तो वो उठा और उसने हिंद को कहा कि काब को मैंने माफ कर द के लिए कि उसको माफ कर दिया गया है लेकिन उसने मुहमद ने कहा कि अगर वो ऐसा करेगी तो फिर लोग जो है उसको सोने नहीं देंगे बाकी रात तो मुहमद ने कहा कि मैं अनौंस कर दूँगा कि अल्ला ने फॉर्गिव कर दिया है और उसके दो दोस्तों को भी जब की लड़ाई में और मुहमद उससे भी बहुत नराज था तो उसने भी अपनी बहन से कहा कि मेरे जो है नभी से मेरे बारे में भी बात कर लो तो हिंद ने जो है जब वो मुहमद के बाल धो रही थी तब उसने सोचा कि अब अपने भाई के बारे में बात करेगी तो उसने क कि मैं कैसे खुश हो सकती हूं जब तुम तो मेरे भाई से नराज हो उसने मुहमत से यह कहा तो उसने देखा कि उसका फेस जो है वो नरम पड़ रहा है तो उसने अपने सर्वेंट को इसारा कर दिया और वो दोनों भी वहां से चले गए तो वो नहीं सर्वेंट और tempt को वहां छोड़ गई तो सर्वेंट जो है वो अलमुजाहिर का केस प्लीड करने लगा अब जब हिंद सर्टन हो गई कि मुहमत जो है वो सिंपैफी दिखाएगा उसने अपने भ प्राइस हुआ जब मोझाहिर ने उसकी कमर को पकड़ा मुहम्मध की पीछे से तो मुहम्मध हसा और हिंद ने *** कहा कि इसकोarnya कर दो और ना तुमको फेवर करेगा तो मुहम्मद के 의 उसके एहसान कर दिया और उसके बना दिया यमन को अब कर देखो कि हिंद की पावर इतनी थी नभी के उपर की पर वो absolute पावर नहीं थी जब वो मक्का जीतने जा रहा था 630 में तो दो उसके कजन थे उन्हों वो मिलना चाते थे मुहम्मद से तो हिंद ने कहा उनको अद्मिट करने के लिए टेंट में कि अल्ला जो है उनको लेकर आया है मुसलमान बनाने के लिए तो उनको और मिजरिबल मत बनाओ तो मुहम्मद ने कहा कि मेरा ये दोनों useless हैं मेरा कोई काम नहीं इसे तो उसने का मेरा अंकल का बेटा जो है उसने मेरी रेपूटेशन खराब करी है और जो मेरी मौसी का बेटा है उसने मेरे से मूँ पर जवाब देही करी है तो ये एक दस साल पहले ये इंसल्ट होई है जबकि मुहम्मद वहां मक्में रहता था। हिंद ने कहा कि कुरेष ने भी तो ऐसे ही इंसल्ट किया था और मुहम्मद ने तो बहुत ही बुरे बुरे अपरादियों को भी माफ किया है तो उसको लेकिन उसने कहा कि नहीं नहीं इन्होंने मेरी इज़त पर उच्छाला किया है और मुझे इनकी दरुवत नहीं है तो उसका जो अंकल का बेटा था उसने डिस्पेर किया उसने कहा कि अगर ये मुझे नहीं आने देगा तो मैं और मेरा छोटा बेटा जो है हाथ में हाथ डाल के मेरे एगिस्तान में घूमते रहेंगे जब तक कि हम भूको न मर जाए और कजन्स को जो है वो मुहमद को ट्रेल करना पड़ा all the way to मक्का तो उनके दोस्तों के साथ मिले जब वो टेंट में बैठा हुआ था और फिर जब तक कि हुनैन का जो यह लोग एंबुश करते थे मतलब अपने मुहमद का तरीका यह था लढ़ने का कि वो छुप जाता था और एंबुश करता था अचानक से तो हुनैन की लड़ाई यह एंबुश की लड़ाई थी तब उसमें यहीं लड़का जो है उसने मुहमद की जान बचाई और जो नभी है उसने उसको कहा कि तुम्हें अल्ला ने फर्गिव कर दिया है जब मक्का की फते हो गई तो हिंद को बड़ा सर्प्राइज हुआ जब उसको फातिमा मिलने आई एक फातिमा बिंत अल अस्वाद ये दूसरी थी ये नीस थी उसके पहले हस्बेंट की जो की आके उसके साथ रहना चाहती थी मतलब की क्योंकि उसको कोई शरण चाहिए थी फातिमा जो थी वो एक कन्विक्टिट थीफ थी एक बार उसने कुछ ज्वलरी बोरो की थी तो उसको बेच दिया और फिर बाद में उसने ये कहा कि मेरे पास तो थी नी और उसने एक यातरी का बैग भी उठाया था लेकिन उसके ओनर ने उसको पकल लिया और उसको मुहमत के पास लाए तो उसने कहा कि इसका हाथ काट दिया जाए मतलब की फातिमा उस अलसाद का तो तो ये तो इसका मेरे पास इसकी फोटो भी है अगर आप रुको तो मैं दिखाती हूँ वो दूसरी किताब में है वो भी इसी राइटर की लिखी हुई है और उसने मुझे कहा है कि मैं उसकी किताब में से ये यूस कर सकती हूँ पिच्चर्स मैं कई बार उसमें से पिच्चर्स के लिए यूस करती हूँ उस किताब को खुद तो दूसरों की चीजें लूट रहा है और उस फातिमा का हाथ कटवा दिया इसने तो दूसरों की चीजें लूट है और उसमें लूट वाम पुद तो अे उसके लिए रहा है और उस नहां लूट नहां गूसरों का है झाल झाल यह देखो यह जैनब को इसने नहाते वे देखा थे यह उसकी फोटो है वो यह अगर देखना चाहता हो यह जैनब के नहाने की फोटो है यह मेरे को इतना नही दिखाना चाहिए था ना यह जैनब को यह जैनब को यह जैनब को इसके दो पैर बांदिये दो उंट से यह वो उम्म किर्फा है सार्च कर लेती तो जादा अचा होता यह यह दिखा रही थी आपको दिख रहा है आपको लोगों को यह है यह फातिमा का इन्होंने हाथ काट दिया जी अब आगे चलते हैं एक एक वाइफ के बारे में इतना डिटेल में दिया हुआ है कि मैं 93 पेज़ का तो यह अभी तक 43 पेज़ पहुंची हूँ तो उसने कहा कि उसका हाथ काट दिया जाए तो हिंद मुहम्मद के पास गई उससे कहा कि भई इसको थोड़ा सा फर्गिव कर दो तो इसके इस बार जो है उसका कोई भी बात नी मानी गई और मुहम्मद ने का अगर मेरी बेटी भी होती तो भी मैं उसका हाथ कटवा गी था तो मुहम्मद का क्लेम था कि वो बड़ा जस्टिस करता है और यह चीज ट्रू नहीं है जैसे कि वो बहुत लीनियन था जब अली ने एक गुलाम को चुराया था जब बूटी बाट रहे थे अटैक के बाद जो यह चोर का लूट का माल बाटते थे तो अली ने गुलाम खाता था जैसे मैं बड़ा जस्टिस करता हूँ क्योंकि वो मकजूम क्लैन के लोगों से हेट करता था और यह फातिमा उसी क्लैन को बिलॉंग करती थी इवन हिंद भी तो उसी की थी और उसके जज्जमेंट से सारी कम्यूनिटी में शौक वेवज हो गई बहुत सारे को ऐसे ही डांट दिया कि भाई जो है नेगोशियेट नहीं होती है अल्ला की पनिश्मेंट और यह सच मुछ में सब के सामने यह पनिश्मेंट केरी आउट हुई और फातिमा का जो लेफ्ट हैंड था उसमें से खूब खून निकल रहा था यह म्यूटिलेटिट फातिमा ज दिवाए एक लैन के उपर तो हाला कि वो विजिट करने जाती थी आईशा को जो की विश्वास करती थी कि वो सच मुछ में एक रिपेंटेंट है और और वो कहती थी कि गिफ्ट दे दो उसको कुछ आईशा कहती थी हिंद और उसके बच्चे 626 से 632 तक तो इसलामिक ड्यूटी होती है बच्चों के लिए तो मुहमद ने जो है यह प्रामिस किया था कि वो हिंद के बच्चों की देखबाल करेगा और उसने एक पादर की तरह उसको एक मतलब उसके बेटे को नाम दिया और गुड़ एजूकेशन दी और जब वो पिबर्टी प मतलब वर्चुस है क्या बोलेंगे उसको बड़ी गुणवता वाली अपनी मदर इनलो के नाम पर यह मुहमद की आंट थी और वो कभी भी मुसल्मान नहीं बनी थी तो इसलिए मुहमद को यह बर्रा नाम बहुत ही बेकार था लगा और उसको परसनल रिजेंट्मेंट था उसकी आंट बर्रा से और लेकिन कोई रिकॉर्ड नहीं है कि वो क्यों इतनी घ्रना करता था उस बर्रा से क्योंकि वो मुसल्मान नहीं बनी थी इसलिए शायद तो एक दिन जब हिंद ने अपनी बेटी को बुलाया और उसने कहा कि तुम क्लेम मत करो कि तुम वर्चुस हो क्योंकि अल्ला ہी जानता है कि कौन वर्चुस हैँ तो उसने का अपनी बेटी का नाम जैनब रग दो तो हुआंद ने का ठीक है इसका नाम जैनब है तो अभ जो है अब्दल्ला की जो बेटी है उसका नाम बर्रा से हिंद कर दिया Hिंद की चोटी लड़की का नाम रुकया था यानि कि चार्मिंग रुकईया मतलब चार्मिंग पर ये एक मिस्टेक है क्योंकि मुहमद ने दर्रा जो है दुर्रा नाम जो है वो पर्ल का मतलब होता है उसने जो है इस नाम को चेंज करने के लिए कहा लेकिन ये चेंज टिकनीक हुआ उसके जो चार बच्चे थे हिंद और अब्दल्ला से उसके नाम थे जैनब, सलामा, उमर और दुर्रा दुर्रा दूसरी बेटी थी उसने दूसरा बेटी का नाम भी चेंज करने की कोशिश की पर्ल लेकिन सब लोग उसको दुर्रा से ही बुलाते रहे अब आते हैं गुड एजुकेशन पे अभी तो पहले नाम दिया, अब नाम पे आ गए, अब दूसरी बात एजुकेशन पे, हिंद के बच्चे जो थे, वो बहुत एजुकेटेड थे और उसने उनको ये भी कलाएं भी जिखाई थी कि कैसे टैन करो, चमडे को, बजार में जाके नेगोशेशन कैसे करो और मुहमद ने अरेंज किया कि सलमा और उमर को धनुश बान और तलवार चलाना सिखाया जाएगा और लड़कियों को खाना बनाना और सफाही करना लेकिन मुहमद का मतलब गुड एजुकेशन से ये था कि एजुकेशन इसलाम की तो बच्चे जो बड़े हुए तो वो मस्जिद में और उन्होंने इसलाम को पी लिया ऑस्मोसिस की तरह है जब उन्होंने वो पांच बार वो कुरान को रिसाइट करते थे और उमर जो है वो ये सारे डिटेल नोटिस करता था कि जो नभी है वो एक कपड़ा पहन के करते थे और और उस कपड़े को क्रॉस करते थे अपने शोल्डर पर अब गुड मैरिज पर आते हैं मुहमद का बारे में एक रेपूटेशन थी कि वो बड़ा अच्छा मैच में कर रह और हिंद के दो जो बड़े बच्चे थे उनको उनके जो वो हैं पार्टनर्स हैं वो अपने ल और ये ये जो थी हिंद से बात आई थी क्योंकि वो अपने बेहन के बेटे को फेवर करती थी अपने बेटी के लिए लेकिन मुहम्मद था उसने जो है सलमा की शादी जो है वो उमामा बिंत हमजा से कर दी जिसको की मुहमद चड़ाता था कि भई तुमने सलमा को रिवार्ड करा है की नहीं और वो दोनों कपल बहुत यंग थे और उनकी मेरिज जो है कंजुमेट ही नहीं हुई मुहमद के लाइफटाइम तक सलमा जो था वो लड़का था उसकी शादी उमामा बिंत हमजा से करी थी जो की बहुत सुन्दर थी लेकिन उसकी शादी कंजुमेट ही नहीं हुई मुहमद ने सब कुछ क्या हिंद की बच्चों के लिए जो वो कंसिडर करता था इंपॉर्टन है लेकिन उसने कोई भी duty की बात नहीं की कि एक पेरेंट की क्या duty होगी नहीं उसने खाने की बात और psychological need और ये सब की कोई बात नहीं प्रोविजन क्या देता था एक बार हिंद को किसी ने एक मीट का पीस दे दिया तो उसने सोचा कि मुहम्मद को मीट बड़ा पसंद है तो उसने अपने छिड़की के पास रख दिया ताकि वो जब विजिट करने आएगा जिस रात उसका टर्ण है तो वो उसको दे देगी तब पीच में एक बार एक भिकारी आ गया तो तो इसने बोला कि अल्ला तुमको ज पूचा तो उसने तो हिंद ने बोला कि वो मीट लिया है लेकिन जब सर्वेंट आया तो उसने देखा कि वहाँ पर खाली एक फिलिंट का पीस था हलां कि यह एक नॉन सुपरनेचुरल एक्स्पलेनेशन हो सकता है मुहमद ने हिंद से कहा कि मीट जो है वो फिलिंट में ब जनरेस वाइफ थी मुहमद की वो जो है उसके बच्चों की लार्जस्ट नंबर बच्चों की मा थी और उसको सोचना था कि वो उनको कैसे खाना खिलाए उसने मुहमद से भी बोला कि अगर अगर अल्ला मुझे रिवार्ट करता है तो मैं अपनी सारे पैसा जो है वो करूंगी क्योंकि वो मेरे ही बच्चे हैं और अगर वो कोई कोई कोशन पूछना चाहती थी तो उसको पता था कि भाई कोई भी उसके बच्चों के लिए नहीं करेगा और मुहम्मद ने का हां हां करो क्योंकि अल्ला तुमको इसका फल देगा हालां कि मुहम्मद ने शुरू में कहा था कि वो अब्दल्ला के बच्चों के लिए प्रोवाइट करेगा लेकिन हिंद को समझ में आ गया कि आईशा और हफजा ने क्या एक्सपिरियंस किया है कि मुहम्मद जो है वो उनको बिलकुल मरने तक के लेवल तक रखता था और अगर हिंद एक ज़्यादा कमफर्टेबल कुछ चाती थी अपने बच्चों के लिए तो उसको खुद से ही प्रोवाइट करना पड़ेगा मुहम्मद कुछ नहीं देता था हिंद जो है वो प्रोसेस करती थी राव मेटिरियल क्राफ्समेन के लिए और वो काफी सारी उन और पाम का फाइबर रखती थी अपने घर में तो उस उन को जो है स्पन करना पड़ता है फिर बेदूइन के जो बुनकर हैं उनको देना पड़ता है और जो पाम का फाइबर है उसको उसमें प्लेटें डालनी पड़ती है और उनको एक रसी की तरह बेचना पड़ता है या फिर उसके मैट बनते हैं या बास्केट और जो लेदर है जो चमड़े को वो टैंट करती थी वो भी मनुफैक्चरर के टैंट वगरा सैडल जो घोड़े पर बैठने के शील्ड बूट बैग और पानी के जग बनाने में जाता था और हिंद जो है वो आईशा की तरह जो है वो मिनिमलिस्ट लाइफस्टाइल में नहीं रहने के आदे थी वो बहुत अमीर खांदान की थी और वो अपनी कमाई खुद कर लेती थी और अपनी फैमिली को सपोर्ट करती थी बच्चों को लेकिन उसको कैश फ्लो के बारे में सोचना पड़ता था एक बार उसने स्कूल टीचर से कहा कि वो कुछ लड़कों को भेज दे ताकि वो उसको उनको करें पर उसने कहा कि जो फ्री लड़के हैं उनको मत भेजो गुलाम लड़कों को भेजो क्योंकि वो पैसे नहीं दे सकती उन से काम कराने की यानि ये गुलामों को कोई पैसा वैसा नहीं देते थे, काम करवाते थे पर पैसा कोई नहीं देते थे एपंड की आपको याद होगा कि जब इसकी शादी घुए थी हिंद की मुहमत के साथ तो कई दिन तक ये पर्दा डाल के रहती थी मुहमद और अपने बीच में और हमेशा बच्चे को दूद पिलाती रहती थी क्योंकि इसका बच्चा तब ही पैदा हुआ था तो मुहमद जो है चिड़ गया क्योंकि ये अवेलेबल नहीं हुई एक हफते तक तो इसने अब कह दिया कि बच्चे को दूद पिलाना बंद कर दो क्योंकि इससे मुहमद को तकलीफ मिलती थी ना उसको सेक्स करना था तो जो चोटी दुर्रा थी चोटी बेटी उसको उमर के घर ले गए ताकि हिंद की जो बेहन है वो उसको नर्स कर सके ये एक टाइमप्रेरी अरेंज में था जो क्योंकि वो जो कुरेबा थी उसका तो कोई बच्चा नहीं हुआ था आपको पता है कि जो वोमन प्रेगनेंट होती है जो जिसके बच्चा होता है उसी को तो दूद आता है सबको थोड़ी आता है तो दूसरी वोमन थोड़ी ना दूद पिला सकती है जब जब कि उसको बच्चा नहीं है कोई तो तो कुरेबा के तो कोई बच्चा ही नहीं था तो उसको कोई दूद नहीं आ रहा था तो वो तो रखेगी लेकिन जो कुरेबा थी उसके कोई बच्चा नहीं था तो वो तो फीड़ी नहीं कर सकती थी तो कोई गुलाम लॉंडी जो दूद दे रही हो जिसके दूद आ रहे हो जिसका मतलब बच्चा हो अभी प्रेगनेंसी अभी अभी हुई हो डेलिवरी हुई हो मेरा मतलब तो लैक्टेटिंग स्लेव हो या कोई किसान मजदूर टाइप की तो वो उसको वेट नर्स को हायर कर लेते थे अगर वो मिडल क्लास वोमिन है जैसे के आईशा की बहन अस्मा तो फिर वो भी दूर्रा को पिला देती थी दूद क्योंकि वो जो आईशा की बहन अस्मा थी उसके भी दूद आ रहा था तो हिंद कहती है कि उनकी family की diet जो थी वो basically dairy dominated थी यानि दूद वगरा कि मुहमद ने जो है contract किया था दूद का साथ बकरियों से जिनके नाम थे बजार, blessing, bubbles, mistress, nostalgia, novelty and sweet date ये इंग्लिश में लिखे हुए हैं अगर मैं इसको हिंदी में करूँ क्योंकि ये तो इसमें है ना तो ये उनके नाम थे उसके पास साथ बकरियां थी मुहमद के पास उनके नाम थे बाजार, आशीरवाद, बुलबुले, मालकिन, पुरानी यादे, नवीनता और मीठी खजुर ठीक है? बाजार, आशिरवाद, बुलबुले, मालकिन, पुरानियादे, नवीनता और मीठी, खजूर. ये नाम थे उन साथ बकरियों के. जो मुहमद की थी. अब जो है वो उसकी जो डॉर्टर इन लौ थी बराका, वो उनको उनकी बकरियों की देखभाल करती थी. पर शाम को वो घर में आती थी लेकर बकरियों को और जब मुहमद सो रहा होता था और कहती थी कि जब भी तीन बकरियां फैमली के साथ रात गुजारेंगी तो जो परि के लिए रात भर दुआ करेंगे सुबह तक. तो मुहमद जो है वो बीस दूद देने वाले कैमल्स को भी उनको भी ओन करता था जिनके नाम थे अब उनके नाम भी उनकों के नाम भी दिये हैं. मतलब उटनियो के नाम भी है एक विनट रुकिये हैं. उटनियो के नाम है एमबलर, ब्लिस, ब्लॉंडी, इजी, फिली, लेडी, लक्की, मेंटल, मिलकी, टॉनी और वेडिंग. ये नाम है. अब ब्लिस, एमबलर का मतलब तो मुझे नहीं पता, एमबर मतलब तो वो होता है जो चिंगारी. और ब्लिस मतलब की बहुत ही अच्छी अवस्था, मतलब सुख अवस्था. और ब्लॉंडी मतलब वो सुनहरे बालों वाली, आसान, फिली भरने वाली, लेडी, लक्की मतलब भागशाली, मेंटल, मिलकी, दूदिया, टॉनी मतलब वैसर रंग से और वेडिंग यानि शादी, निकाजो भी. ये थे उसकी उंटनियों के नाम. अब कुछ तो उसको गिफ्ट में विली थी और कुछ जो है वो चुराई हुई थी. एक जो नौकर है वो उनको जो है शहर के पास ही कुछ पैस्चर से वहां ले जाता था और मस्जिद में वापस ले आता था जब सूरज ढ़लने के बाद. वेडिंग वाली जो शादी वाली थी जो निका वाली थी नाम की उंटनी थी उसको हिंद को दे दिया था जिसको की बहुत महनत से उसके अंदर से दूद निकालना पड़ता था. आपको पता है उंटनी का दूद बहुत मीठा होता है. मैंने सुनाए कि उसका दूद निकाल इतना मिल्क देती थी जितना वेडिंग देती थी और टॉनी को मिला के मेंटल का मिल्क जो है वो पहले जोतने भी अतिती आते थे उनको दिया जाता था और बाकी बचा हुआ जो फैमली है वो खुद ले लीती थी अगर वो जो दुहने वाला जो मतलब उंट का वो है वो देर से आता था और अगर अतिती बहुत जादा हो तो मुहम्मद जो है वो गालियां देता था कि भई अल्ला जो है वो उसको प्यासा रखे जो मेरी फैमली को प्यासा रखेगा हिंद ने कभी भी इंडिकेट नहीं किया कि जो राशन का मिल्क है वो जो है वो कंपनसेट करा जाए क्योंकि हिंद के सबसे ज्यादा बच्चे थे तो इस तरह से डिस्ट्रिब्यूट नहीं किया उसने कि जिसके ज्यादा बच्चे हो उसको ज्यादा मिले और उसको तो सबसे कम लीस्ट प्रोडक्टिव कैमल हिंद को मिला था जबकि सबसे बड़ी फैमली हिंद की थी क्योंकि उसके चार-चार बच्चे थे भी बड़ी अजीब सी बात है कि मुहम्मद ने इस तरह का करा था कि जो सबसे कम दूद देने वाली कैमल था वो दे दिया हिंद को जिसके सब उसको मार दिया और उसके उट को भगा के ले गए अरे भाईया ये तो बहुत बड़ी कलैमेटी हो गई एक मुसल्मान सैनिक जो है जो भी इनका लुटे रहा है वो इसके पीछे-पीछे गया चोरों के और उनको गोली मार दी और गोली मारी है धनुश माराया पता नहीं य जो मुहमद आया तो वो अपने सारे कैमल्स उसने रेट्रीव कर लिए और जो रेडर से उन वो मारे गए और जो वारियर था उसने एडवाइस किया मुहमद को की एक आर्मी को भी भेजो उनके पीछे और उसने कहा कि भाई सारी तो इनको उंट मिल गए थे फिर भी ये इत कोई बात नी लेकिन इसने मेरे उंट चुराए हैं तो इसने चै महीने के बाद मतलब की इससे ये पता चलता है कि फूड वहाँ पर स्केर्स था लेबर तो बहुत था तो आदमी मर गया इसका उसको दुख नहीं था नभी को लेकिन उंट उसके चले गए इस बात का दुख था तो छे महीने के बाद जो है वो उंट दुबारा चुरे चुरे गए इस बार जो है वो आठ बैदूइन लोग आये और उन्होंने इसलाम के बारे में बातचीत की कि वो बही मदीना में रहने आये हैं और तो इसके बाद उन्होंने उंट का दूद पिया मुहम्मद के ख उनकी जीभों में और आखों में घुसवा दिये सरीया हैं और मुहमद ने अपने वारियर्स को उनके पीछे बेजा और मुर्डरर्स को और कैमर्स सब को ले आए और बैदुईन के हाथ पैर काटके उनके गरम गरम जो है लोहे से उनकी आखें ब्रेंड कर दी और फिर इसके बाद हाथ पैर काटके उनको एक पत्थर के उसके ओपर छोड़ दिया उनको प्यास से प्यास भी लगी थी तो उनको पानी भी नहीं दिया और उनको पानी मांगते रहे और वो सूरज के exposure से हिल भी नहीं सकते थे क्योंकि उनके हाथ पेर कटे हुए थे और आखें भी उनकी इन्होंने गरम-गरम लोहे की कीले उनकी आखों में डाल दी थी तो अनस ने कहा कि वो कि ये punishment जो थी वो ऐसी नहीं थी कि ये इसलिए नहीं थी बलकि जो थे ये मूरति पूजक थे और इस वजए से इनको मिली है ये मूरति पूजक थे और बाद में ये इसलाम में आया और अभी अपॉस्टेट हो गया इसलिए इनके साथ ये करा गया अब अते नर्चर पर कि मुहम्मद जो है हमेशा बड़ा affection दिखाता था अपने grand बच्चों के लिए तो हिंद हमेशा देखती थी कि वो उनको बड़ा हग कर रहा है और उनके साथ टाउन में जा रहा है असन और हुसेन जो थे वो फातिमा के बच्चे थे वो उनको अलाउट था कि वो जो मस्जिद के उपर जो पल्पेट है उसके उपर जाके वो वहां से प्रीच करते थे जब वो प्रीच कर रहा हुथा था तो उस पर चड़ जाते थे और वो अपने प्रेयर रिच्वल में उनको भी उपर उठाना और नीचे रखना और उमामा जो डॉटर थी जैनब की उसको इन लोगों को करता रहता था मुहमद जब फादर ले अफेक्शन की बात करें तो वो हिंद के बच्चों को ज़्यादा वो करता था चैरिश करता था हिंद एक बार अपने घर में बैटी भी थी मुहमद और उसकी बेटी जैनब थी जब फातिमा आई अपने दो बेटों के साथ तो मुहमद ने अपने जो ग्रैंड बच्चे उनको गले लगाया और कहा कि अल्ला की जो है मरसी तुम लोगों पर रहे हिंद जो है इतनी ज्यादा अपसेट हो गई इस डिस्पले से कि वो बैट के रोने लगी जब मुहमद ने बोला कि क्या गरबड है तो उसने कहा कि आपने कहा कि भई इसके बच्चों के लिए तो ब्लैसिंग दी और मेरी बेटी जो थी दूआ पड़ी तो उसमें अपनी स्टेप बेटी के लिए नहीं कहा जो उसकी बेटी के बेटे आए जब उसके नाती आए हसन और हुसेन तो उसके लिए उसने दूआ निकाली और अपनी जो हिंद के जो पहले हस्बंड के साथ बच्चे थे वो भी वहीं बताते थे और लिस्ट ऑफ रूल्स का काइदे कानून भी बताते थे और लेकिन उन्होंने बहुत सारी मेमरीज जो की प्रॉफिट एज़ फादर फिगर के बारे में कभी कुछ नहीं कहा और उन्होंने कभी भी जैवलिन डिप्ले या या उट के सवारी या कोई और गेम्स जो मुहमद प्ले करता था आईशा के साथ वो कुछ भी नहीं उन्होंने का इसका मतलब की फैमिली बॉंडिंग कभी भी नहीं हुई उसके ये भी पता चलता है कि मुहमद को ज़्यादा इंटरेस्ट उसके डिस्टेंट कजन उम्म सुलेम और उसके स्टेप बच्चों में ज़्यादा इंटरेस्ट था उमर के पास डिटेल्ड मेमरी है अपने स्टेप फादर की कि प्रॉफिट ने उसको इसलाम के टेबल मैनर्स बताए तो वो कहता था मेरा हाथ जो है सब तरफ जो प्लेट रखी होती थी उस पर जाता था लेकिन नभी ने मुझसे कहा कि भाई तुम अल्ला का नाम लो और अपने सीधे हाथ से काओ और उसी प्लेट से खाओ जो तुमारे सबसे करीब है और फिर मैं अभी वोही सब इंस्ट्रक्शन्स करता हूँ जब मैं खाता हूँ टेबल मैनर्स तो टीच करना फाइन है और और उमर को वो अच्छे मतलब तरीके से सिखाता था हिंद का जो बड़ा बेटा था सलामा वो एक मुसलिम समाज के लिए एंबेरिस्मेंट बन गया बड़ा होके अब डिटेल्स तो जो है वो ऐसे छुपा दियें कि पतानी की सलामा ने क्या किया या वो दुर्भागेशा ली था लेकिन बस इतना पता है कि वो एक एंबेरिस्मेंट था उसने अपने स्टेफ फादर के में कुछ नहीं कहा नहीं कोई एक भी सिंगल जो है खदीस मिलेगी उसके नाम से तो अल्ला का जो लास्ट प्रॉफिट है यानि की मुहमद उसने कोई भी इंप्रेशन उसके उपर नहीं किया और सलमा के पास तो खाली बैड तिंग्स ही थी मुहमद के लिए कहने के लिए हिंद की जो छपसे चोटी बैटी थी दुर्रा जो 6 की थी जब मुहमद मर गया 6 साल की थी जब मुहमद मर गया और ये अंसरप्राइजिंग नहीं है कि उसको कुछ जादा याद नहीं है जैनब कि जैसी नहीं बढ़ की दुर्रा को मुहम्मद ने कभी ओवर लुक नहीं किया जैसे जैनप को वो इग्नोर करता था दुर्रा को नहीं किया उसको नोटिस किया होल फैमिली ने उसको नोटिस किया और उसने अपना अट्रेक्शन उसके प्रती पूरा ही ओ माई गौड हिंद की जो बच्ची तो उसको देखकर मुहम्मद ने उससे शादी करने का प्रपोस किया अब इस बारे में आपका क्या कहने प्लीज मुझे नीचे कमेंट करके बताईए कि ये जो मुहम्मद था इसने हिंद से शादी की थी और हिंद अपने साथ चार बच्चे लाई थी तो जो जैनब थी बड़ी वाली बेटी और इसके बाद दो बेटे थे और दुर्रा सबसे चोटी बेटी थी जब वो 6 साल की थी तब मुहम्मद मर गया था लेकिन मुहम्मद ने अपना इतना अट्रेक्शन उसकी तरफ वो किया था कि उसने उसको कहा कि तुम मेरे से शादी क किये हुए था कि इस दुर्रा के बाद में आपने सुना था पहले वो तो भी 6 की भी नहीं थी 6 साल में तो मुहम्मद मर गया था तो इसने दुर्रा से कहा शादी करने को हाँ बिल्कुल जितेंदर जी अब इसके बारे में तो मुझे पता ही नहीं था कि दुर्रा से भी इसने और जब कि उसकी मा से मारेड है छी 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 दुर्रा जो थी वो आईशा से छोटी थी और वो उसमें मुहम्मद को बहुत इंटरेस्ट था बारे मुहम्मद का इंटेंशन नहीं था उसको टच करने का इसलिए नहीं कि वो छोटी है क्यूंकि वो कोई भारीर नहीं था और क्यूंकि वो उसकी stepdaughter भी थी और उसकी foster niece भी थी वो इस चीज़ को बहुत लेता था मोहम्मद, बलड को, फॉस्टर रिलेशन्शिप्स को लेकिन इसने दुर्रा के मामले में कहा कि चुकि वो उससे रिलेटेड है तो इसलिए वो सही नहीं है इसलिए नहीं कि वो छोटी है तो फिर हिंद ने जो है उसको डर था इस बात का लेकिन हिंद ने जो है वो देखा कि दुर्रा सेफ है इस वज़े से जैनब जो थी वो दस साल की थी सॉरी जैनब जो थी दस साल बड़ी थी दुर्रा से उसी को पता था कि जो मुहम्मद है जिस निगाह से उसकी छोटी बेहन को देखता है इसी लिए वो reserved रहती थी अपने stepfather से हाला कि वो उसके बारे में loyally बोलती थी कि वो ही वो सच्चा नभी है पर उसने कभी भी ये नहीं कहा कि वो उसके close है हिंद जो थी वो मुहम्मद से शादी 6 साल रही उसकी लेकिन उसने उसके साथ कोई बच्चे पैदा नहीं कि आईशा तो छोटी थी सौधा जो थी वो थोड़ी बड़ी थी मतलब वो 23 साल की थी सौधा तो बड़ी थी उसकी सारी बीवियों में और जैनब बिंत ख्वैजमा उससे वो नौ महीने तक ही मेरेड रहा मुहम्मद का हाउस होल्ड है इन फर्टिलिटी प्रॉब्लम से सफर करता था मेरे ख्याल में इसको यहीं पर एंड कर देते हैं और हिंद और इसलाम के बारे में हम पार्ट थ्री में जानेंगे आज के लिए इतना ही बहुत है तो अगर कोई बाचीत करना चाहता है तो मैं एक लिंक दे देती हूँ और मैं इसको लिंक को डाल देती हूँ जी मैंने लिंक पिन कमेंट में दे दिया है कल हमारी सनातन सभा है आज कोई इसी बारे में जो आज मैंने कवर किया है हिंद और मुहम्मद का रिलेशन्शेप इसके बारे में कोई बात करना चाहता है तो आज यह उपर बात करने को जी बोलिये आप हुसेनी ब्रामन नहीं हो सकते या तो आप हुसेनी है या आप ब्रामन है आप हुसेनी है या ब्रामन है झालए मिर करने बात अरुड़ को अ तो आप हुसे harassment कि ए LEO मैंने अल्रड़ी लिंक दे दिया है कोई मुहम्मद और इसके बारे में बात करना चाहता है तो आ सकते हैं ठीक है कोई नहीं आ रहा है तो मैं अब इसको एंड करती हूं और पार्ट थ्री हम जो है नेक्स टाइम करेंगे कल तो मारा कल तो यह है और पार्ट थ्री हम वेंस्टे को करेंगे और थ्रस्टे को एवरी थ्रस्टे हम सुवेद जी के साथ जो है करेंगे स्ट्री तो आप सब लोगों को जै सनातन वैदिक राष्ट्रा कल फिर मिलते हैं साम अवेद में जै श्री रहन